नमस्कार दोस्तों, रेलवे भर्ती के रिगार्डिंग एक पेपर कटिंग सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है, जिसमें बताया जा रहा है कि रेलवे में इस साल एक लाख सोलह हजार पदों पर भर्ती आने वाली है। तो चलिए जानते हैं इस पेपर कटिंग की क्या सच्चाई है, क्या रेलवे में सही में इस साल एक लाख सोलह हजार पदों पर भर्ती आएगी या नहीं, सारी बातें जानेंगे इस वीडियो में। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। रेलवे में एक लाख सोलह हजार पदों पर होगी भर्ती। अवसर ntpc व group d के पदों से अलग होंगे ये पद। सरकारी नौकरी के लिए तैयारी कर रहे युवाओं के लिए अच्छी खबर है। रेलवे में एक लाख सोलह हजार तीन सौ इक्यानवे पदों पर भर्ती की जाएगी। यह भर्ती वर्ष 2019 में रेलवे भर्ती बोर्ड की ओर से निकाली गई ntpc और group d की भर्ती से अलग होगी। वहीं देश पर विभिन्न विभागों की ओर से चार लाख पचहत्तर हजार पदों पर भर्ती की जाएगी। रेलवे में लगभग दो लाख बेरासी हजार पद रिक्त चल रहे हैं। रेलवे की ओर से इन्हें भरने की प्रक्रिया जल्द शुरू की जाएगी। रेलवे की ओर से जल्द ही एक लाख सोलह हजार तीन सौ इक्यानवे पदों पर भर्ती के लिए आवेदन मांगे जाएंगे। इसमें सेफ्टी व नॉन सेफ्टी कैटेगरी के पद शामिल हैं। ऐसे में उन युवाओं के लिए सुनहरा अवसर होगा जो रेलवे में भर्ती की तैयारी कर रहे हैं। बोर्ड की ओर से फिलहाल group d और ntpc और आइसोलेटेड पदों के लिए भर्ती की प्रक्रिया चल रही है, परंतु यह परीक्षाएं अभी आयोजित नहीं की गई है। फिलहाल परीक्षाएं आयोजित कराने वाली एजेंसी के चयन की प्रक्रिया चल रही है। ऐसे में पहले इन परीक्षाओं को पूरा किया जाएगा, इसके बाद नई भर्ती की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। ऐसे में नई भर्ती अगले साल होने की उम्मीद है। तो ये पेपर कटिंग अभी की नहीं बल्कि कुछ महीने पहले की है। और रही बात एक लाख सोलह हजार पदों की भर्ती इस साल आएगी या नहीं, तो यहाँ साफ कहा गया है कि ntpc और group d की परीक्षा पूरा करने के बाद ही ये भर्ती आएगी। तो इस साल इस भर्ती की आने की संभावना बहुत ही कम है, क्योंकि अभी ntpc के एग्जाम चल ही रहे हैं, group d के एग्जाम होने हैं, उसके बाद ntpc CBT 2 के एग्जाम भी होने बाकी हैं। तो इस साल इस भर्ती की आने की संभावना बहुत ही कम है। हो सकता है साल के लास्ट मंथ में ये भर्ती आ सकती है। तो आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को subscribe, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।